नमस्कार दोस्तों जै मातादी जै माववानी तुलाराशी वालो दोस्तों स्वागत त्याब शभी का हमारे यूट्योब चैनल में दोस्तों कैसे हैं आप शभी उमिद करते हैं मा गौरी मा अंबे मा भुवानी जी के आशिरवाद से आप शभी बहुत अच्छे होंगे और भगवान सनी देब जी के आशिरवाद से आप दिन दुगनी, रात सोगनी तरक्य करें। तुलाराशी बालों, आज दो पहर तीन उनसट बजे के बाद आप शबी की जुनकाल में एक समतकारिक बदलाव करेगा। जी हाँ, लेकिन तुलाराशी बालों, इस राज को राज ही रहने देना। कहीं पर भी धिन धोरा पिटने की कोई जरुवत नहीं है। क्योंकि दोस्तों, कल से आप शबी के जुनकाल में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। और एक जटके में आप का जीवन ही बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप शबी को बता दें। आज दो पहर ठीक तीन उनसट बजे के बाद जो घटना आप शबी की जुन में घटित होने वाली है। इसे देखकर आप भी एकदम डंग रह जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आज से ठीक दस साल पहले यह घटना आप शबी की जुनकाल में हुआ था। जो कि दोस्तों फिर से वही घटना होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप शबी के आखोशी, खुशी के आशु टपकेंगी। जी हां दोस्तों आप जो भी सुन रहे हैं बिलकुल शही सुन रहे हैं यहां शुन कर आपको अपनी आँखों पर यकिन नहीं होगा मुझे पता है लेकिन दोस्तों शच सुन कर आप एकदम से चौप जाएंगी जी हां दोस्तों वीडियो पूरी तरहशे गरह गोचर पर आधारित है इस वीडियो को थोड़ा सा भी मिस्मत किजिएगा और इसे आप शुरूशे लेकर अंत तक देखिएगा जी हां दोस्तों जो राज की बात हम आपको बताने जा रहे हैं यह बात आपको किसी दे नहीं बताया होगा और ना ही कोई आपको बताएगा जी हाँ दोस्तों चानकारी के लिए हम आप शभी को बता दे भाग्य के देवता भगबान सनी देव जी जब भी अपने भगतों पर महरबान होते हैं तो वो अपने भगतों को माला माल बना देती हैं खुशाल कर देती हैं जी हाँ दोस्तों भगबान अगर एक रास्ते बंद कर देती हैं आपकी इनकम के जरिये बंद कर देती हैं कमाने का रास्ता बंद कर देती हैं तो दोस्तों बिलकुल भी घवराना नहीं है क्योंकि भगबान आपको उससे भी बेटर देना चाहता है जी हाँ क्योंकि भगवान के घर देर है परंतु अंधेर नहीं जी हाँ दोस्तों बात ये बात कल भी सत्य था और आज भी सत्य है जी हाँ दोस्तों इस बात को आप नदाश करने की कोशिश करेगा वो पूरी जीवन भर पस्ताएगा जी हाँ लेकिन बाद में पस्ताने से और रोने धोने से कुछ नहीं मिलेगा जैसा हम आपको कह रहे हैं वहशा करिए तब ही आपको इसका लाभ मिल पाएगा बात समझाई हो तो शर्पृत्म वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करकी नीचे कमेंट बॉक्ष में तीन बार जैसनिदेब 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 जरूर लिखें इससे भगवान सनिदेब जी किरपा आप वो आपके पूरे परिवार पर बना रहेगा तो चलिए जानते हैं क्या खास साउधनी बरतनी है कौन से उपाई करनी है ताकि आपका जीवन शांदार हो जाए और आपका जीवन बिना रुकावट के लगातार आगे बढ़ता रहे तो लाराशी बालो आज का दिन व्यापारिक अस्थतियां काफी प्रबल नजर आ रही है जो लोग व्यापार करते हैं विजनस करते हैं उनके लिए समय शोने पे सुहागा कहा जा सकता है जी हाँ शितारे कहते हैं कि आज उन लोगों को उनका पुराना बकाया पैसा मल सकता है जी हाँ व्यापार में उन्नती के योग बन रही हैं और शितारे यह भी कहते हैं कि आज इसरासी के जात्कों को अचानक लाब होगा जिसके बारे में किसी ने आज तक नहीं सोचा होग जी हा, वहां से लाब होगा, लेकिन दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि गुप्त बात किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए, जी हां दोस्तों फिर वो चाहे आपका बहुत खास ही क्यों न हो, आपका बहुत करीबी ही क्यों न हो, दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिएगा कोई भी इंसान आपके लिए तब तक खास रहता है जब तक आपको उनको आपसे बहतर नहीं मल जाता जी हाँ जिस दिन आपसे बेटर उन्हें मिल गया उस दिन से आप उनके लिए पराय हो जाओगी जी हाँ इसलिए दोस्तों अपने सिक्रेट बात किसी को भी मतलताईएगा आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसों परसों नहीं तो बरसों एक ना एक दिन तो होना ही है इसलिए दोस्तों खुद से जादा विस्वास खुद से जादा भरोशा किसी के भी उपर ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा द जन कल्यान के कारी से आपको जोड़ने का मौका मिलेगा लेकिन दोस्तों आप किसी गलत बात के लिए हां ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले दोबारा सोच बिशार कर लेजिएगा और अपनी वानी में एस्पष्टता बनाए रखें आपका आत्म विश्वास शरम पर रहेगा क्योंकि आपको सोचने समझने ज्यादा मौका ज्यादा समय नहीं मिल पाएगा इसलिए दोस्तों जो भी कारी कर रहे हैं तुरंद किजिएगा और बहुत ही सावधनी पुर्वक किजिएगा महीं दोस्तों आपके लिए जो समय हूँगे आपके दिन गरी जो शमय हूँगे आज का दिन आपके लिए साजिदारी में किसी काम को करने के लिए रहे गा शेवार शेत्रिशे आपको जोडने का मौका मिलेगा, प्रेम बॉस सनिह आपके अंदर बना रहेगा, मेहनत और विश्वास से काम करके आप लोगों को हैरान करेंगे, जी हलोस थो, आपकी लोग तारिफ करेंगे क्योंकि आज आपकी किस्मत बहुत ही साथ देगा और आपको सभी कामों में सभलता मिलेगी नेजी मामलों में आप साउधनी बरतें वैक्तिगत कारी के प्रती आप जो है प्रभावित होंगी आपका किसी पुरानी गलती को लेकर आज परदा उठ सकता है जी हाँ इसलिए साउधन रहिएगा देखिये दोस्तों शंतान को यदि आप कोई जिम्मिदारी देंगे तो वहाँ उस पर खरी उतरेगी घुमने फिरने के दौरान आपको कोई महत्पूर जानकारी प्राप्त हो शक्ती है जिससे आप तुरंत आगे ना बढ़ाई जी हाँ दोस्तों सोच समझकर ही आगे बढ़ाईएगा बिना सोचे समझे किसी भी रास्ते पर अभी आपको नहीं चलना है इतना जरूर ध्यान लगिएगा वहीं दोस्तों आपके लिजो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिजो समय होंगी आज का दिन लेंदेन के मामले में बहुत अच्छा रहने वाला है साज़दारी शे आपको लाब तो होगा लेकिन आप अपने आसपास की हरकतों पर पूरी निगरानी रखें क्योंकि लोग अभी आपको परिशान करने की कोशिस करेगा यदि आप किसी काम को लेकर लंबे समय से परिशान चल रहे हैं तो बहा आज पूरा हो शकता है जी हाँ दोस्तों और आप अपने कामों में आज धिल देने से बची बिजनस कर रहे लोग यदि किसी से धन उधार लेना चाहती हैं तो बहा भी उनको आसाने से मिल जाएगा जी हाँ देखिए दोस्तों आपकी तरक्की के मार्ग में यदि कुछ बाधाएं आ रही थी तो बहा आज पूरी होंगी माता पिता के आशिरवाद से आप किसी छोड़े मोटे काम की शुरबात कर सकते हैं जिसमें आपको भागी का पूरा शाथ मेरेगा बहीं दोस्तों आपके लिजो समय होंगी आपके लव लाइफ के लिजो समय होंगी देखिए दोस्तों आज बाध विवाद होने की इस्तती बन रही है लडाई जगडे के योगों बन रहे हैं हो शकता है लड़ाई जगड़े आपके आसपास में भी हो शकता है या फिर आपके घर में कलह कलेश वाद विवाद हो शकता है। शांती पूर्ण माहौल बना कर रखियेगा और छोड़ी मोड़ी बातों को नजर अंदास करके आगे बढ़ते रहिएगा तभी आप अपनी जीवन में तरक्की हाशिल कर पाओगे और तभी आप अपनी जीवन में आगे बढ़ पाओगे। जी हलोस्तों आज का दिन आप के लिए चुनोती पूर्ण रहने वाला है। आप नौकरी में बहतर प्रदशन करेंगे शेवा भावना और कारियों पर पूरा जोर रहेगा। परिवार में किसी सदस्य के विवहा प्रस्ता पर मुहर भी लग सकती है, आपके कारिक शमता में व्रद्धी होगी और व्यक्तिगत मामलों में आपको सावधा नहना होगा। यदि किसी मांगली कारिक्रम में शम्मेरित हो तो आप लोगों से तोल मूल कर बोलें। करियर को लेकर अपने आसपास में रह रहे लोगों से सावधा नहना होगा। जो आपके मित्र के रूप में शत्रू होशकती हैं। जी हाँ, उनसे आज आपको बहुत ही जादा शत्रक और सावधा नहने की जरूद हैं। जी हाँ, दोस्तों तो आपको कुछ इस तरह से सावधानी बरतनी होगी क्योंकि भागी का भरपूर साथ मिलेगा लेकिन दूसरों की वजह से नुक्षान भी हो सकता है। सही समय पर सही से डिसिजन अगर नहीं ले पाओगे तो नुक्षान हो सकता है। जी हाँ, वैसे तो समय बहुत अच्छा है, भागी आपका बहुत प्रबल रहेगा। शितारी कहती हैं, आज के दिन आपके लिए इंकम में ब्रिधी लेकर आएगा। जी हाँ, यानि कि आपको आज धन कमाने के नए नए रास्ते दिखाई देंगी। और आपके सुक्ष विधाव में ब्रिधी लेकर आएगा। आपका व्यवसाय सम्मंधित कुछ योजनाई आज गती पकड़ेंगी, जिसमें अच्छा धन कमाने में भी काम्याव रहेंगी। और रुका हुआ काम आपका बनने वाला है। देखिए दोस्तों, यदि किसी काम को लेकर चिंता आपकी बनी हुई थी, तो वो चिंता भी आज समाप्त होने वाली है। देखिए दोस्तों, शितारे कहती हैं कि आज का दिन आपके लिए आत्म विश्वाशी भरपूर रहने वाला है। और आपकी आए में व्रधी होंगी और अपनी मन पशन चीजों की खरिकदारी पर पूरा खर्च करेंगे और परिवार के लोगों की जरुवतों का पूरा ध्यान रखेंगी। जी हां दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी दोस्तों बता दें कारो बार में आपको महनत अधिक करने होंगी और अपनी योजनाओं पर पूरा ध्यान लगाना होगा। प्रेम जीवन जी रहे लोग अपने शाथी की बातों में आकर कोई बड़ा निविस करने की योजना बना शक्ती हैं। जी हां और आपको किसी नए शाम की शुरुवाद करना अच्छा लगीगा। और इस समय आपको उश में लाव भी देखने को मिलेगा। जी हां दोस्तों आज का दिन आपके लिए आर्थिक द्रिश्टी कौन से मजबूती लेकर आने वाला है। आपको उसे नजर अंदाज नहीं करना है, नहीं तो वह समस्या, बाद में आपको कोई बड़ी बिमारे का कारण बन सकता है। जी हां दोस्तों आपके लिए इंकम में व्रिधी लेकर आएगा, आपको आर्थिक शित्र में अपने शाथी के कामों पर ध्यान देना होगा। यदि आपने अपने जुनियर्स के कामों पर ध्यान नहीं दिया है, तो आप से कोई गलती हो शकता है, तो उसमें साउधहनी बरती, विध्यार्थियों को बोध्धिक बामानसिक बोध से सुटकारा मिलता, दिखाई दे रहा है। माता जीशे आपकी किसी बात पर धड़ब भी हो शकता है, शंतान पक्स की और से आपको कोई खुस खबरी सुनने को मिल सकता है। जी हां दोस्तों, कोल मिलाकर समय आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, आज का दिन आपकी सुक्ष विधाओं में ब्रधी लेकर आएगा, और आपका व्यवसाई सम्मधित कुछ योजनाय आज गती पकड़ेंगी, जिसमें आप अच्छा धन कमाने में भी काम्याब जी हां दोस्तों, आपके लिए जो समय होंगे, यह समय मध्यम रूपशे फलदायक रहने वाला है, आपके कुछ खर्चे बढ़ने शे आप थोड़ा परिसान रहेंगी, लेकिन दोस्तों परिशान होने की बजाए मन को शांत रखें, लेकिन किसी प्रेम से सम्मंधित मामले में आप दिल की जगह दिमाग की सुने, नहीं तो आपकी कोई जो है एक्षा अधूरी रह सकती है, आप अपने घर की मरमत आदी कराने में बजार विमर्स कर सकती हैं, जिसमें भी आप अच्छा खाशा धन लगाएंगे और आपको अपने किसी मित्र के शाथ पिकनिक पर ज कारिक शित्र में आपको अपने कारियों के लिए कोई उपहार मिल सकता है, जी हाँ दोस्तों इसलिए पूरे लगन से महनत से काम करें, शफलता आपको ज़रूर मिलेगा, दिन आपके लिए उत्तम रुपशे, फलदायक रहेगा, आप एक्ष्ट्रा एनरजी से भरपूर र और काम के सिलसिले में आप छोटी दूरी यात्रा फुरजा सकती हैं, जो आपके लिए मध्यम रुपशे फलदायक रहेगा, आपको अपने रुके हुए कामों को शमय रहते पूरा करना होगा, नहीं तो बाद में आपको उनसे समस्या हो सकती है, जी हाँ दोस्तों इतना ध लापरवाही और आलसी करेंगे तो समस्या बढ़ सकती है, आपको नौकरी में मन मताबिक काम मिलने शे आप प्रिशन रहेंगी, और यदि जीवन साथी से किशी बात को लेकर अन्बन चल रही है, तो आप उन्हें मनाने की पूरी कोशिश करेंगे, आपको व्यापार की कु मन्धित कोई फैसला बहुत ही साउधानिश लेना होगा, इतना जरूर धियान रखियेगा, जी हाँ, लापरवाही और आलसी करने से बच्चियेगा, बाकी समय आपके लिए अच्छा ही रहेगा, भागी आपका 77% साथ दे रही है, आपको इसका लाग उठाना चाहिए, आज आपको कोई भी संकेत मिले, तो आप उश्वर घमन मित किजिएगा, और अनादर मित किजिएगा, नहीं तो दोस्तों सब कुछ उल्टा ही होने लगेगा, क्योंकि दोस्तों, देवों के देव महादेब जी की आशिरवाद से आज आपके धंधाने में वरधी लेकर आन कंभाल कर रखना है, ये बड़ा इंपोर्टेंट है, जी हाँ दोस्तों, आज आपको परवारिक मामलों में पूरी रूची बनाए रखनी होंगी, और आपके अंदर अपने कामों को करने में जल्दबाजी रहेगी, जिससे आप कोई गलती कर बैठेंगे, इसलिए आज इतना ध्यान डखना है कि आज आप क्या कर रहे हैं और कितना हद तक ये आपके लिए सही रहेगा, आज का जो दिन है रचनात्मक कारी से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा, और आप एक लक्ष को बना कर चलेंगे, तो आपके लिए बहतर रहेगा, उससे आपको क्षित्र में जो है कारी से विभार से जुड़कर मसले आज सुला सकती हैं, लेकिन आप किसी जमिन जायदात की खरिदारी कर्टेश में उसके चल और अचल दोनों पहलों को इस वधिंता से जात लें, नहीं तो आपके शाद धोखा हो शकता है, जी हाँ, आपको अपनी किस खास रहने वाला है, आप जीवन साथी के लिए शॉपिंग पर लेकर दा सकती हैं, जी से आपका धन भी खर्च बढ़ेगा और संतान भी आप से किशी बस्तू की जिद कर सकती है, लेकिन आप किसी निवेश को बहुत ही सोच समझ कर करें, नहीं तो समस्या हो शकती है, जी ह और अपने करिवियों के भरुशा जितने में आज आप काम्याब रहेंगी, आपको किसी की कही सुने बातों पर भरुशा करने से बसना होगा, नहीं तो इससे आपका कोई लडाई जगड़ा हो शकता है, और व्यबशाय की कुछ योजनाव को गती मिलेगी, वहीं दोस्तों आपके लिजो समय होंगे, आज का दिन आपके अध्यान और अध्यापक के प्रती रुची बढ़ेगी और आर्थिक मामलों में आपको शावधानी बरतनी होंगी, कारिक्षित्र में आप अच्छा प्रदर्शन करके नाम कमाएंगे, और आपको एक बड़े लक्ष को पकड आशा भी आज पूरी होती हुई दिखाई दे रही है, विध्यार्थी के उच्छ सिक्षा की मार्ग प्रस्त होंगे, और कुछ उन्हें बिदेश से भी आफ़र आशकता है, बिजनस कर रहे लोगों के लिए आज का दिन थोड़ा सा कमजोर रहेगा, लेकिन अगर आप अप अपने विवेक का इस्तिमाल करेंगे और सोच समस्कर करेंगे, तो आपको लाब ही लाब होगा, जी हाँ दोस्तों, वहीं दोस्तों, आपके लिए जो शमय होंगी, आपके दिन चर्या के लिए जो शमय होंगी, आज का दिन आपके लिए धार्मिक कारिश से जुड़कर ना वियाषर काम मिलने से आज आप प्रसund रहेंगी लेकिन प्रेम जीवन जी रहे लोग आज अपने शाथी से किशी बात को लेकर नराज हो षकते हैं जी हादोस्तों इसी में आज आपको ध्यान देना है कि छोटी मोड़ी बातों को पकड़ कर सेलेंगी तो दिकर हो शकता है जितना हो शकती इन छोड़ी मोड़ी बातों को नदर अंदाल्स करके इस तो आपके लिए बहतर रहेगा और इससे परिवार में शुक्षांती भी बनी रहेगी जी हाँ आप अपने कामों में आज व्यास्त रहने के कारण अपने कुछ जिम्यदारियों को पीछे छोड़ सकती है जिससे बाद में आपको समस्या हो शकती है इसलिए दोस्तों आज आपको इस बात पर धियान देने की जरुवत है कि कौन सा काम आपके लिए इंपॉर्टेंट है कौन सा जरूरी है उसी आज सबसे पहले करने की कोशिश करें तो ये आपके लिए बहतर होंगी आज का दिन आपके लिए किसी नई काम की शुरुबात करने के लिए बहतर समय रहने वाना है आप दिवशाइक के मामलों में किसी पर भी आँख मुंद कर भरुशार ना करें नहीं तो रिक्कत हो सकता है लेकिन आपकी रुके हुए काम आज अवश्य पूरे होंगी और जिसमें आपको भागी का पूरा पूरा शाथ मिलेगा यरी आपने पहले किशी को धन उधार दिया था तो वहाँ भी आपको वापश मिल सकता है आज आप परिवार के सदस्टों के साथ किसी पिकनिक आदी पर जाने की योजना बना शकती है जिसमें छोटे बच्चे मोज मस्ती करते हुए नजर आएंगे भागी का आपको अधिक अधिक शाथ मिलेगा किस्मत का शाथ मिलेगा भागी आज आपका तक्रीवन एट्टी प्रतिशत साथ दे रही है सभी कामों में सफलता मिलेगी लेकिन जल्दबाजी और लापरवाही बिलकुल मत किस्येगा नहीं तो परिशानिया आपकी बढ़ सकती है जी हाँ दोस्तों कुछ बहुतिक मामलों में शावधानी बरतने की जरूरत है और आपको आज परिवार की किसी सदस की और से सुब समाचार सुनने को मिल सकती है देखिये दोस्तों यदि आपने किसी को रुपिय पैसे धन बगरे उदाज दिये थे तो वह भी आज आपको मिलने की पूरी संभावना दिख रही है जी हाँ दोस्तों माता पिता का आशिरवाद मिल रही है और माता पिता के आशिरवाद से आज आपका रुका हुआ काम शमय पर पूरा होपाएगा जी हाँ दोस्तों माता पिता के चरणों में संसार की सारी खुश्या है इसलिए किसी भी सुभकाम करने के लिए घर से जाते वक्त आपको अपने माता पिता का चरण असपर्स करके ही निकलना है इतना ध्यान रखिएगा जिनके माता पिता नहीं है वो अपने घर में रखी भगवान को प्रणाम करके निकलें इससे आपके वो काम बनने की पूरी संभावना बन जाती है संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है जी हाँ दोस्तों इसलिए इतना जरूर धियान रखिएगा इसके उपरांद आगे आपके लिए जो समय होंगी आज का दिन आपके लिए उर्जावान रहने वाला है जी हाँ दोस्तों आपके मान चम्मान में व्रिध्धी होगी और आपकी किसी अंजान व्यक्ती से मुलाकाद कोशक्ती है जो कि आपके लिए नुक्षान दायक जी हाँ दोस्तों इसलिए आपको किसी अंजान व्यक्ती पर भरोसा करने से खास तोर से आज आपको बचना होगा जी हाँ दोस्तों उससे आपको ज़्यादा मेल मिलाक नहीं रखना है लेंदेर नहीं करना है नहीं तो आपको नुक्षान हो सकता है जी हाँ दोस्तों आगे आपके लिए जो समय होंगे आज का दिन आपके लिए मिस्रित रोपशे फलदायक रहने वाला है आपके अंदर त्यागव शहयोग की भावना बढ़ेगी और आप शभी का शम्मान करेंगे शभी का रिस्पेक्ट करेंगी आपको किसी मामले में बड़ो की सलह मिलने से आपको जो है बजना होगा और कामकाज की तलाश कर रहे लोग अपने किसी मित्र की मदद से जो है आपका उनका काम सफल हो शकता है आपको किसी दुर रह रहे परिजन से आज आपको कोई सुब समाचार सुनने को मिल सकती है किसी पुराने गलती से आपको सबक लेना होगा नहीं तो समस्या हो सकती है जी हा दोस्तों जिन गलतियों से आपको नुक्षान हुआ है उन्हें आपको दोबारा नहीं करना है जी हादोस्तों आपके लिए अच्छा समय रहेगा आपको कुछ अवरोधों को दूर करना होगा नहीं तो समस्या हो सकती है आर्थी गवशनों को लेकर आप थोड़ा सा सोच बिशार कर सकती हैं जिसके कारण कुछ बड़े अवशर आपके हाथ से निकल सकती हैं जी हादोस्तों शमय किला परवाही करने से बचियेगा आपको आज घर में शब को साथ लेकर सलने की कोशिश करेंगे जो की नाकामयाव रहेंगे जी हादोस्तों आप अपने रूटिन बनाए रखें और यदि आप बिजनस में कुछ कामों को लेकर किसी दुसरे पर जी हादोस्तों इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगे आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगे आपके लिए उन्नती दिलाने वाला समय रहेगा यदि आप बिजनस में किशी प्रस्ताव को खुद लेकर किसी बाहरी वैक्ति से मिलेंगे तो वो आपकी बात अवस्य समझेंगी और नौकरी में कारियत लोगों को आज अपने गलतियों को दोहराने से बचना होगा जी हारोस्तों आप अपने अनुभव का पूरा लाव उठाएंगे और आपके किसी मन की एक्षा आज पूरी होने से आप काफी ज्यादा प्रसन रहेंगी जी हारोस्तों परिबा और में छोटे बच्चे आप से किसी चीज की फरमाई से कर सकती हैं आपके प्रभाव वा प्रताप में ब्रिद्धी होती हुई दिखाई दे रही है जी हारोस्तों कुल मिला कर समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आपको अपने कामों पर ध्यान देना होगा इधर उ दोस्तों आज के दिन आपके लिए धार्मिक कारिक रमोशे जोड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा जी हारोस्तों आप किसी काम में बिना सोचे समझे आगे बढ़ेंगे जिसमें बाद में आपको समस्या हो सकती है इसलिए दोस्तों किसी भी काम में कदम बढ़ाने से पहले आपको दोबारा जरूर सोजना चाहिए वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी यह समय आपके मांच सम्मान में बढ़ोतरी होगी और व्यवशाय में आप अपनी दिर्ग कालन योजनाओं की फिट से सुरवात कर सकती है और आपको एकशे अधिक सुरतों शे लाव प्राप्त होने से आपका मन प्रसन रहेगा लेकिन दोस्तों आप अपने से जारा औरों के कामों पर ध्यान लगाएंगे जिससे आपको कुछ कम है लटक शक्ती है यदि आप किसी परिक्षा की तयारी में लगे हैं तो उसमें आज आपको सफलता मिलेगी जि हादोस्तों इसलिए कहा है कि समय आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है भाग्या आपका 78% शात दे रही है आपको अपना जो है ध्यान अपने कामों में लगाना चाहिए इससे आपको लाब होगा जी हाँ अगर आज के दिन आपको कोई मौका मिले तो आप उस मौके को जाने मत देना क्योंकि दोस्तों ये मौका आपके लिए रामबान शाबित हो शकता है और ये आपकी जिंदगी को बजल सकता है जी हाँ दोस्तों आप अपनी सोच से लोगों को अपनी और आकर सिथ करने में कामयाब रहेंगी आपकी वाणी की मधूरता आज आपको मान सम्मान दिलवाएगी लेकिन दिहान देने वाली भात है आपको इतना दिहान रखना है कि अत्यारिक लाव के चक्कर में छोड़े मोड़े अवसरों को हाथ से जाने नहीं देना जी हाँ और कारिक्षित्र में आप अपने कामों से अच्छा प्रदर्शन करेंगी जिससे लोग आपकी तारिफ करती नदर आएंगी लड़ाई जगडे के आशार बन रही है थोड़ा सा सावधान देहने की आवशकता है लोग बेवजह आप से उरजने की कोशिश करेंगी य ऐसे सिच्वेशन में लोग आप से जलने की कोशिश करेंगी और बेवजह बात विवाद करने की कोशिश करेंगी ऐसे में जितना सावधान रहेंगे उतना आपके लिए बेटर रहेगा शितारे कहते हैं आज का दिन आपके लिए धहर्य बनाए रखने के लिए रहेगा कार किसी से कोई वादा करें तो उसे समय पर पूरा करें। आपको लेंदेन के मामले में अपनी बात को लोगों के सामरे रखनी होंगी, नहीं तो वो आपको जूठा सावित कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों दोस्तों नियाय मामलों में आज आप थोड़ी सावधनी बरती और जिम्मेदारियों शी किसी भी काम को करना आपके लिए बहतर रहेगा और उश में आपको शफलता मिलेगी आपका कोई पुराना मित्र आप शे लंबे समय बाद मुलाकात करने आशकता है जिससे आपको काफी ज्यारा खुशी होगी वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आज का दिन आपके लिए मिस्रित रूप शे फलताय करहने बाला है आज आपके शाहस और प्राकरम में मृध्धी होंगी क्योंकि भागे आपके साथ है किसी बड़े लक्ष को पकड़ कर सलना आपके लिए बहतर रहेगा और उशी में आपको सफलता मिलेगी आप कुछ वरिष्ट जनों से मिलकर अपनी किसी समस्या का हल आसानी से निकाल पाएंगी जी हाँ कारोबार कर रहे लोग अपनी योजनाओं पर पूरा ध्यान लगाएं नहीं तो समस्या हो शकती है और आपको नुक्षान हो शकता है जो लोग किसी यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको बहुत ही सावधानी वरतनी होंगी नहीं तो किसी दुरगटना होने के भय शता सकता है जी हाँ दोस्तों खासकर अगर आप खुद का वाहन पर योग करें हैं तो जरा सावधानी प्रवक चलिएगा ये आपके लिए उत्तम रहेगा वहीं दोस्तों आपके लिए जो शमे होंगी आज का दिन आपके लिए अनुकुल रहने वाला है आपको ब्यवशाय में कुछ अच्छा लाब मिले आपका मन परसंद रहेगा और नौकरी में कार्यत लोगों की पद प्रतिष्ठा भी बढ़ सकती है जी हाँ दोस्तों नौकरी में कार्यत लोगों के लिए शमय बहुत अच्छा है आपको कुछ महत्पूर्ण सर्चा में शम्मेलित होने का मौका मिलेगा विद्ध्यार्थी सिक्षा पर पूरा ध्यान दें और इधर उधर के कामों में ना लगें नहीं तो समस्या हो शकती है आपको जल्दबाजी में किसी काम को करने से बचना होगा और किसी मित्र की और से कोई सुबसोचना सुनने को मिले तो कारिक्षेत्र में आप अपनी अच्छी सोच का पूरा लाब उठाएंगी जी हाँ दोस्तों वहीं दोस्तों आपके लिए जो शमय होंगी आज का दिन आ आप बड़े चड़कर हिस्सा रेंगी जिससे आपकी साख चारों और फैलेगी आपको एकशी अधिक सुरतोशी धन प्राप्त होने से आपका मन प्रसंद रहेगा जी हाँ दोस्तों आप किसी बड़े लक्ष के चकर में किसी छोटे को हाथ से नौज आने दें ये आपके ल प्रसंद रहेंगी लेकिन दोस्तों आज आप धन कहीं इधर उधर निवेश करने के बारे में प्लान कर रहे हैं तो आज का दिन धन के निवेश ना करें नहीं तो धन आपका डूब शकता है जी हाँ अगर आपने पहले अपना धन कहीं पर लगाया हुआ था या किसी को आपने उधर दिया था तो वह धन आज के दिन आपको मिल सकता है जी हाँ उश के लिए आज आप तादपर रहें आज का दिन आपके स्वास्ते के मामले में कुछ कमजोर रहने वाला है कुछ नरम रहने वाला है जी हाँ आप उश में नापरवाही करने से बचें और अपने खान पान पर पूरा ध्यान दें जितना हो शकी घर का ही बना हुआ सुद्ध भोजन करें बाहर के फास्ट फूट से तो आप परहेज करें ये आपके लिए बहतर होंगे आप अपने कारक्षत्र में कोई भी जोखिम भरा काम ना करें नहीं तो बाद में आपको समस्या हो शकती है जी हाँ और आपके लिए एक सुधाओं का स्वागत होगा और अकाशमात लाब मिलने से आपका मन परसंद रहेगा और सोच बिसार करकी आगे बढ़ें और आपको अपने परिजनों का शाथ मिलेगा और सहयोग भरपूर मातरा में मिलता हुआ दिखाई दे रही है जी हाँ दोस्तों अगर आप छोटे मोटे अप्षरों को पकड़ कर सलेंगे तो आज आपको लाब ही लाब होगा लेकिन आपको क्या करना है एक बात धिहान रखनी है कि बड़े अप्षरों के चकर में छोटे को नदर अंताज ना करें जी हाँ दोस्तों नहीं तो आप बहुत से अप्षरों को यूही हाथ से गवाश रखते हैं जी हाँ दोस्तों इसलिए इतना जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए और अपना किम्ती बक्त देने के लिए आपका दिल से धन्दाए